हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं modes of transmission या transmission modes के बारे में। तो modes of transmission को हम डिफरेंट तरीके से कैटेगराइज या करेक्टराइज कर सकते हैं। एक तरीका तो जो सबसे पॉपुलर है वो है डायरेक्शन ऑफ एक्सचेंजेस, कि डेटा एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसफ़र कैसे हो रहा है। दूसरा जो पॉपुलर कैटेगराइज करने का मेथड है वो ये है कि ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में सिंक्रोनाइजेशन कैसा है। और थर्ड जो तरीका है जिससे हम इसकी कैटेगराइजेशन कर सकते हैं कि वो ये है कि कितनी बिट्स एक समय पे, एक टाइम पे, एक जगह से दूसरी जगह चैनल के थ्रू ट्रांसफर हो रही हैं। तो इसको और समझते हैं। अगर हम डायरेक्शन ऑफ एक्सचेंजेस की बात करें तो हम इसको दो कैटेगरीज में बांट सकते हैं। एक होता है simplex और एक ड्यूप्लेक्स। और ड्यूप्लेक्स के फर्दर दो मोड्स होते हैं, एक half duplex एंड एक full duplex. तो हम ये भी कह देते हैं कि हमारे, अगर हम डायरेक्शन ऑफ एक्सचेंजेस की बात करें तो हमारे पास थ्री modes of transmission होते हैं, एक simplex, एक half duplex और एक full duplex. जो simplex वे ऑफ कम्युनिकेशन होता है इसमें डेटा एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है, यानी कि एक ही जगह से डेटा जाएगा और दूसरी जगह वो पहुंचेगा। जस्ट लाइक your keyboard हम कह सकते हैं कि जहां से हम सिर्फ कीज प्रेस करते हैं और हमारे और उस कीबोर्ड के ऊपर कुछ आउटपुट नहीं हम देख सकते हैं, उससे सिर्फ हम इनपुट ही कीज को प्रेस कर सकते हैं और डेटा ट्रांसमिट होके केबल के थ्रू आपके कंप्यूटर तक जाता है। तो ऐसा मोड जहां से सिर्फ एक डायरेक्शन में ही डेटा फ्लो होता है, उस मेथड को हम simplex मेथड बोलते हैं transmission का। Another method half duplex. Half duplex method में जो चैनल होता है और जिसके ऊपर जो डेटा जा रहा होता है वो एक डायरेक्शन में एक बार में जाता है, यानी कि यहाँ पे डेटा जो है वो दोनों डायरेक्शन में फ्लो तो कर सकता है लेकिन साइमल्टेनियसली नहीं, यानी कि एक डायरेक्शन में एक बार में डेटा ट्रांसफर करेगा और अगर दूसरी एंटिटी डेटा सेंड करना चाहती है तो वो पहले डेटा के खत्म होने के बाद ही डेटा को सेंड कर पाएगी। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो है वो वॉकी टॉकी हो सकता है। जब वॉकी टॉकी में एक जगह से दूसरी जगह आप बात कर रहे होते हैं तो जब तक एक एंड पे ओवर नहीं बोला जाता तब तक दूसरी साइड से कम्युनिकेशन स्टार्ट नहीं किया जाता, यानी कि कम्युनिकेशन दोनों तरफ से पॉसिबल होता है लेकिन एक साथ दोनों एंटिटीज उस चैनल को यूज नहीं कर सकते हैं। तो इस लिमिटेशन को दूर किया जाता है full duplex मोड में, जहां पे डेटा भेजा भी और रिसीव भी किया जा सकता है एक ही समय पे। तो इसके लिए बेशक से अलग-अलग चैनल यूज किए जाते हैं और डेटा आपका दोनों डायरेक्शन में एक ही बार में मूव कर सकता है। तो इस मेथड का सबसे अच्छा एग्जांपल आपका मोबाइल फोन्स हो सकते हैं, जहां पे आप बात कर भी सकते हैं और उसी समय पे बात सुनते भी हैं और बीच में भी बोल सकते हैं। जो दूसरी ब्रॉड कैटेगरी हम modes of transmission में रखते हैं वो है serial and parallel transmission.
जहाँ पे हम ये देखते हैं कि एक बार में एक जगह से दूसरी जगह चैनल के थ्रू कितनी बिट्स हम ट्रांसफ़र करते हैं। इसको दो पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं, serial एंड parallel transmission. अगर हम Serial की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ एक सिंगल बिट एक समय पे एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र होती है। जो डेटा ट्रांसफ़र होगा वो बिट बाय बिट होगा और बहुत सारे बिट्स इकट्ठी नहीं जा सकती हैं, तो इस टाइप के कम्युनिकेशन को Serial कम्युनिकेशन बोलते हैं। आपके कॉम पोर्ट्स इस तरह का कम्युनिकेशन करते हैं जिनको पहले मॉडेम्स के लिए या और भी हम सिस्को राउटर्स को कॉन्फ़िगर करने के लिए हाइपर टर्मिनल जब हम यूज़ करते हैं तब यूज़ करते हैं। पहले माउस भी इन कॉम पोर्ट्स पे लगते थे। तो यहाँ पे डेटा जो होता है वो serially bit by bit one by one एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होता है। दूसरा जो मेथड है वो है Parallel कनेक्शन, जहाँ पे एक साथ नंबर ऑफ बिट्स यानी कि एन बिट्स ट्रांसफर हो सकती हैं, जैसे कि आपका Parallel पोर्ट होता है कंप्यूटर्स में, और पहले कुछ समय पहले Parallel पोर्ट प्रिंटर्स बहुत पॉपुलर हुआ करते थे, और आपका जो डेटा है वहां पे एक ग्रुप ऑफ बिट्स में यानी कि number of bits N bits एक साथ एक से ज्यादा बिट्स एक समय पे ही ट्रांसफर हो सकती थी। तो इस तरह के कनेक्शन को, इस तरह के मोड ऑफ transmission को Parallel transmission बोला जाता था। तीसरा जो वे है हमारे modes of transmission में इसको कैटेगराइज करने का वो है कि डेटा Asynchronous वे में कम्युनिकेट कर रहा है या Synchronous वे में। तो Synchronous वे वो होता है जब ट्रांसमीटर और रिसीवर एक ही क्लॉक पे काम करते हैं। तो यहाँ पे एक फिक्स समय के बाद, इसको ऐसा समझिए जैसे कि जब हमारे फौजी लोग मार्च पास्ट कर रहे होते हैं तो वो एक बैंड के ऊपर या लेफ्ट राइट करते हुए जा रहे होते हैं, तो वो एक क्लॉक के ऊपर एक फिक्स इंटरवल के बाद अपने पैरों को उठाते हैं और रखते हैं, और सभी लोगों के जो चाल होती है उसमें एक जैसी होती है। तो इसको हम कंपेयर कर सकते हैं Synchronous कनेक्शन में, जहाँ पे वो किसी गाने की धुन पे या किसी बैंड पे या अपने आप मुंह से बोलते हुए लेफ्ट राइट करते जाते हैं। तो वैसा वे जहाँ पे हमें पता होता है कि अगला बिट जो है कब आने वाली है या अगला जो हमारे पास डेटा आ रहा है वो कब आ रहा है और कितने इंटरवल के, फिक्स इंटरवल के बाद आ रहा है, तो उस टाइप के कम्युनिकेशन को हम Synchronous कनेक्शन बोलते हैं। और Asynchronous कनेक्शन में हमारे पास जो सेंडर और रिसीवर हैं उसमें डेटा ट्रांसफर करने के जो इंटरवल्स होते हैं वो फिक्स नहीं होते हैं, जैसा रिक्वायरमेंट होता है उसके हिसाब से डेटा को भेज दिया जाता है। सबसे आसान आसानी से समझने के लिए इसके एग्जाम्पल को आप कीबोर्ड से कर सकते हैं कि जब हमारा दिल करेगा तब हम कीज को प्रेस करते हैं और उसके बाद और वो सिग्नल्स हैं वो कंप्यूटर्स तक जाते हैं। तो जब हमारा दिल करेगा तब हम कीबोर्ड को प्रेस करते हैं, और ये ज़रूरी नहीं है कि एक फिक्स इंटरवल के बाद हमें कोई ना कोई की वहाँ पे प्रेस करनी ही पड़ेगी। तो इस वीडियो में हमने जाना modes of transmission के बारे में, और जिसमें हमने तीन ब्रॉड कैटेगरीज को समझा modes of transmission की, जिसमें कि हमारी सिंपली की कैसे डेटा फ्लो हो रहा है, डेटा एक्सचेंज कैसे हो रहा है, उसके मोड्स क्या हैं, जैसे कि simplex, half duplex and full duplex. उसके अलावा हमने Serial और Parallel transmission के बारे में भी जाना और Synchronous और Asynchronous कनेक्शंस के बारे में भी जाना। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.